हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो कल आप लोगों को यहीं पे छोड़ के गए थे, यानी कि मैं जब ट्रैक सूट पहनी थी तो बस वही हम लोग चेक कर रहे थे। तो पापा ना सब कुछ लेकर आ गए हैं और ट्रैक सूट बहुत दिनों बाद पहने तो एक अंदर से ना खुशी भी था और शर्म भी आ रही थी। तो उस वहाँ पे सारा सामान रख दिए हैं और जिया भी आ गई है सूट देके। और यहाँ पर क्या बना रही है, तो जिया बना रही है कोल्ड कॉफ़ी, क्योंकि गर्मी का दिन है और सब लोग खाली बैठे थे। तो ये हुआ कि अब चाय तो एक बार पी चुके हैं तो चाय नहीं पियेंगे तो कोल्ड कॉफ़ी बना लेते हैं। तो दूध जो ये लेकर आए थे वो एक तरफ चढ़ा दिए हैं और एक तरफ खाना बन रहा है। तो खाने में मैं पहले ही कल, कल ही बता दी थी कि क्या क्या बन रहा है। तो कीमा बन रहा है और उसके बाद फिर पुलाव बना लेंगे और फिर गर्मा गर्म रोटी बना देंगे तो सब लोग खा लेंगे। तो यहाँ पे ना जिया को सिर्फ हम निकाल निकाल के दे रहे हैं, क्योंकि अब अंदाज़ा उसको इतने का नहीं होगा ना, तो बस उसकी हेल्प कर रहे हैं, सब कुछ डाल के दे देंगे और फिर वो कॉफ़ी बना देगी। तो यहाँ पर जब हम, ये अधिकतर होता है कि जब आपको कोई चीज़ की हड़बड़ी होती है ना, तभी सामान आपका गुम हो जाता है, तभी ना सामान ढूंढना पड़ता है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं कॉफ़ी बनाने लगी ना, तो मेन चीज़ ही नहीं मिल रहा था, यानी कि कॉफ़ी। तो कॉफ़ी थोड़ा सा था तो मैं डाल दी और उसके बाद जब जिया कॉफ़ी बना ली ना, तो ऐसा लगा कि कॉफ़ी कम है। अब हम लोग कॉफ़ी ढूंढ रहे थे और जब तक कॉफ़ी ढूंढने लगे तब तक ये जो कॉफ़ी थी इसमें बर्फ़ पहले ही था तो वो गर्म हो गया था। उसके बाद फिर से उसमें बर्फ़ डालना पड़ा और कॉफ़ी मिला। ये तो है कि सामान घर में रहता है लेकिन रहता कहाँ है ये नहीं पता रहता है। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है। जो नया पैकेट था ना वो तो नहीं था, लेकिन हाँ जो पुराना जो खुला हुआ था। और कॉफ़ी अब मैं ना फ्रीज़र में रख रही हूँ तो आ, बताएं पाउच जैसे पहले था ना मैं बाहर रखती थी तो वो अधिकतर जैसे जम जाता था, जैसे सूखा नहीं हो जाता वैसे। लेकिन जब से मैं फ्रीज़र में रख रही हूँ तो आ, बहुत अच्छे से कॉफ़ी जैसे रह रहा, कॉफ़ी ख़राब नहीं हो रही है। तो ये चीज़ है। तो अब समझ में नहीं आता है कि फ्रीज़र में क्या-क्या रखें। आप लोग बोले कि दी जितने भी मसाले हैं पैकेट वाले उनको फ्रीज़र में रखी, तो वाकई फ्रीज़र में रखने से काफ़ी उसकी लाइफ बढ़ गई। और फिर क्या आप लोग बोले थे दाल रख दीजिए, तो ये अब तो कॉफ़ी भी रख दीजिए, यानी सारा सामान अपना फ्रीज़र में ही रहने वाला। तो फ्रीज हमेशा अब ये सोच के ना बड़ा ही लेना चाहिए। तो यहाँ पर कॉफ़ी ढूंढ रहे हैं हम लोग, ढूंढ रहे हैं, जिया ऊपर ढूंढ रही है, मैं नीचे ढूंढ रही हूँ। लेकिन ना अभी जबकि फ्रीज़र खोल के मैं चेक करी थी तो मुझे नहीं दिखा, और जबकि सामने ही रखा था। जब सारी दुनिया में जब हम लोग ढूंढ ढूंढ के जब थक जाते हैं ना, तो उसके बाद फिर जाके फ्रीज़र में देखते हैं तो फ्रीज़र में मिल जाता है। तो मैं नीचे ही चेक करी थी, तब तक जिया भी ऊपर चढ़ गई कि क्योंकि कुछ सामान हम लोग ऊपर भी रख देते हैं। और यकीन मानिए ना कि जिस दिन आप परेशान होंगे, हड़बड़ी होगी, आपका दिमाग चार जगह रहेगा ना, तो आपके पास सामने रखा हुआ जो सामान है ना वो भी नहीं मिलता है। <laughs> तो जो बच्चों के खाने पीने का है मैं उसको भी नहीं छोड़ी, उसमें भी ढूंढे। तो यहाँ देखिए लास्ट में मैं फ्रीजर में घुस चुकी हूँ और बस अब मिलने वाला है। तो ये देखिए कॉफ़ी मिल चुकी है, तो जल्दी जल्दी डाल देते हैं। और इसी पे जिया ना थोड़ा थोड़ा बर्फ़ भी डाल रही थी।
क्योंकि बताया ना कि वो नॉर्मल हो चुका था। तो बस पहले दो गिलास लेके और जा रही है अंदर। उन लोग अंदर बैठे थे और हम लोग यहाँ पर आके बैठ गए। हम लोग जब से जब से मम्मी आई थी ना तब से हम लोग यहीं पे बैठे थे। और कल के वीडियो में आप लोगों के भी कमेंट आ रहे थे कि बहुत दिनों बाद ये रूम आप लोग को देखने को मिला। वैसे इधर मैं ब्लॉग अब कम बनाती हूँ क्योंकि जीसू का एग्ज़ाम चल रहा है ना, तो जब एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद फिर यहाँ के आपको इस रूम के ब्लॉग मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। तो देख लीजिए यहाँ पर हम लोग दोनों लोग कॉफ़ी का मज़ा ले रहे, और जब से मम्मी लोग आई तब से शाम को बस खा ही रहे हैं। और लास्ट में ऐसा होता है ना कि जब खाना खाने इंसान बैठता है तब तक तो पेट में भूख तो होती, पेट में भूख <laughs> भूख होती ही नहीं है। तो उसके बाद जो थोड़ा बहुत जिसको जो खाना है वो खाता है। और कीमा ना बहुत ज़्यादा यमी बना था, उसमें डाल दिए थे मटर, तो मटर का कीमा अच्छा लगता है। और रीज़न एक और भी, और आप लोग सोच रहे होंगे कि जब भी Mummy papa आते हैं तो कीमा ही क्यों बनाते, कीमा ही क्यों बनाते हैं, तो एज के हिसाब से, और पापा भी थोड़ा सा अब दांत से वीक हो गए ना, तो कोशिश करते हैं कि कीमा बना दे, या गोश्त अगर बनता भी है ना तो उसको काफ़ी ज़्यादा गलाना पड़ता है। तो ये तो यहाँ पर हम लोग खाना खाने के लिए बैठ गए हैं, दस्तरखान लग चुका है और पापा और ये दोनों लोग खाना पहले ही खा चुके थे। जैसे कि रोटी गर्मा गर्म बना रहे थे ना, तो पहले उन लोग को खिला दिया, और हम तो इन लोग को भी बोले थे कि सब लोग बैठ के खा लो, लेकिन ये हुआ कि नहीं साथ में खाना खाएंगे मेरे साथ में। तो बस यहाँ पर दोनों लोग बैठ गए हैं और जीसू भी आ गया, ये देखिए। अब फिर अभी कोई कहेगा कि जीसू बहुत ज़्यादा बदतमीज़ है, तो बदतमीज़ नहीं है, वो शरारती है, और इसको आप बदतमीज़ मत कहिए क्योंकि शरारत हर इंसान में होनी चाहिए, और कुछ तो शरारत हम लोग में भी है, हम लोग भी कभी कभी बचपना करते हैं। अभी आ, मैं तो बहुत ज़्यादा करती हूँ, तो इसका मतलब मैं भी बदतमीज़ हूँ, <laughs> आखिर बेटा किसका है, तो ये है। तो बस यहाँ पे खाना खाने के लिए हम लोग बैठ गए हैं और जीसू ऊपर ही बैठ गया, नीचे जगह नहीं थी इसीलिए, तो उसको खाना ऊपर में दे देंगे और हम लोग सब लोग नीचे बैठ के खा लेंगे। तो पुलाव है, कीमा है और सैलेड है और गर्मा गर्म रोटी है, तो चलिए फिर खा लेते हैं। और आइए आप लोग भी बिस्मिल्लाह कर लीजिए। तो सबके साथ बैठ के खाने का ना अलग मज़ा है। जैसे अब रोज़ तो आप लोग खुद अपने लिए खूब सारे पकवान पकाते ही हैं, बनाते हैं, लेकिन आ, कभी गौर कीजिएगा कि जब आप बैठ के खाते हैं ना तो वो खाना ना उतना मज़ेदार नहीं लगता है, उतना नहीं। लेकिन जब सबके साथ बैठ के खाइए ना तो वो खाने में ना डबल स्वाद आ जाता है। तो यहाँ सुबह का अभी हो रहा है सवा पाँच, सवा पाँच भी नहीं उससे पहले ही हो रहा था, और हम लोग इधर आंगन में झाड़ू लगा चुके हैं और उसके बाद धो रहे थे ये। और मैं गई थी चाय बनाने के लिए क्योंकि सुबह की चाय तो ज़रूरी है, और बाकी घर में सब कोई सो रहा है, Mummy papa दोनों बच्चे सब लोग सो रहे थे। और हम लोग की तो आदत ही है कि हम लोग उठ जाते हैं सुबह सुबह। तो बस यहाँ पर हम लोग आके बैठ गए हैं और चाय भी लेकर हम आ गए हैं, तो चाय पी लेते हैं। सुबह की जब तक चाय नहीं मिलती ना तब तक जैसे लगता है कि दिन की शुरुआत ही नहीं होती है। और अभी हम लोग चाय पी रहे हैं, फिर मम्मी उठेंगी पारा पारी आज चाय बनता <laughs> क्योंकि फिर मम्मी आ जाएंगी तो फिर मम्मी को चाय दे देंगे और उसके बाद फिर पापा उठ जाएंगे तो पापा भी चाय पी लेंगे। तो बस यहाँ पर सुबह की जो जो ताज़ी ताज़ी जो हवा है इस पर बैठने का मज़ा ही कुछ और। अभी जब मम्मी उठेंगी ना तो देखिएगा वो भी आके यहीं पर बैठेंगी और जब तक ये ऑफिस नहीं जाते ना तब तक हम लोग यहीं पर बैठे और इतना हम लोग आना जाना आना जाना कर रहे थे, लेकिन किसी की भी नींद ख़राब नहीं हो रही थी। और ये देखिए मम्मी उठ चुकी हैं और इनके लिए भी ना चाय बना के लेकर आ गए हैं, साथ में पानी लेकर आए। हम लोग के घर में सबकी आदत है कि सुबह उठने के बाद पहले पानी पियेंगे और उसके बाद ही चाय पियेंगे और ये बहुत अच्छी आदत है। लेकिन इसके साथ हम लोग का एक माइनस पॉइंट भी है कि चाय ना कभी ऐसे खाली नहीं पीना चाहिए, कुछ बिस्किट उस्किट ले लीजिए कुछ ऐसे, लेकिन पता नहीं क्यों ना हम लोग अगर बिस्किट उस्किट खाते हैं ना तो फिर चाय का ना मज़ा ही ख़त्म हो जाता है, ऐसा लगता है। लेकिन नहीं, आदत डालनी चाहिए। तो बस यहाँ पर हम लोग दोनों लोग माँ बेटी अपना दुख सुख बात कर रहे हैं इधर उधर जो भी है, क्योंकि अभी मौका मिला है कि अकेले हम लोग एकदम कोने में बैठ के आंगन में <laughs> बात कर रहे हैं और ये गए हैं नहाने के लिए, क्योंकि नहा के आ जाएंगे ना और उसके बाद फिर इत्मीनान से बैठ के फिर बात करेंगे। तो यहाँ पे जो जीसू के रूम का बेड था और हम लोग रात में ना नीचे बिछाए थे और हम और ये दोनों लोग वहाँ नीचे सो गए थे, तो वही उठा के ला के यहाँ पर रख दिए हैं। और बस हम लोग यहाँ पे टॉपिक बताइए किस चीज़ पे चल रहा है, आम के ऊपर इतना सारा आम लगा हुआ है लेकिन आम हम लोग तोड़ ही नहीं पा रहे हैं। तो यही हो रहा था कि यहाँ से तोड़ेंगे वहाँ से तोड़ेंगे, <laughs> तो अभी आम का ही चल रहा है। तो वही बस देखिए मैं दिखा रही हूँ, ये बोल रहे हैं नहीं तुमको यहाँ से देखने से लग रहा है ना कि ये पास में, लेकिन है बहुत दूर। तो पहले हम लोग के यहाँ जहाँ आम का पेड़ था ना तो हम लोग बहुत सारा आइडिया लगा लेते थे, जैसे कि न बॉटल लगा के तो बॉटल से तोड़ते थे। और मम्मी को यहाँ पर हम दिखा रहे थे कटहल एक ना बहुत ऊंचाई में हुआ है और जो कि कोई नहीं तोड़ पाएगा वो। अब जब भी अपने से पक जाएगा ना तो पक के गिर जाएगा, तो हम लोग के घर पे नहीं गिरेगा, नीचे में गिरेगा। अगर हम लोग के घर में गिरा होता ना तो आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करते, दिखाते, लेकिन नहीं, हम लोग के यहाँ नहीं गिरेगा। तो ये ऑफिस के लिए तैयार हो चुके हैं। तो रात में ना स्कूटी लाके यहाँ अंदर खड़ा कर दिए थे और इधर बाइक भी खड़ी रहती है तो बाइक ऐसे नहीं निकलती, तो इसीलिए ये पापा की स्कूटी पहले बाहर निकाल रहे हैं और उसके बाद फिर ये अपनी बाइक निकाल लेंगे और फिर ये ऑफिस चले जाएंगे। और उसी के ना आधे पौन घंटे में पापा मम्मी भी चले जाते हैं। जबकि हम सुबह नाश्ता एकदम सब कुछ रेडी कर चुके थे, लेकिन कोई भी नाश्ता नहीं करते हैं और वो लोग ना सब लोग ऐसे ही चले गए, क्योंकि सुबह सुबह ना नहीं आ, कुछ खाया जाता। तो पापा बोले कि हम कुछ भी नहीं खाएंगे। हाँ जिद किए तो मम्मी आधी रोटी खा ली कि अब बना चुकी है तो खा लीजिए। पापा दवा खाते हैं ना शुगर वाली, और उसके बाद ही फिर कुछ ना कुछ खाते हैं। तो यहाँ देखिए तो पैकिंग हो चुकी है और ये जो बैग आप लोग देख रहे होंगे कि फिर से जा रहा है, तो इसमें मेरा शूज़ है। शूज़ क्या हुआ ना कि थोड़ा सा मुझे बड़ा हो रहा है, तो पापा बोले कि इसको वापस कर देंगे। और मम्मी जाते जाते मुझे पैसा था हमारी बच्चों को दे दी थी, लेकिन फिर भी जिया ना हमसे मेरे हाथ से पैसा ले ली और मम्मी यहाँ पे उसको डांट रही हैं। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। I hope कि अच्छा लगा होगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं। अच्छा लगा होगा लाइक कर लीजिएगा।